Hello friends, maya perfect rasoi में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं सेवियां का हेल्दी नाश्ता, जो एकदम खिली खिली ये सेवियां बन के तैयार हुई है और इसमें बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है, ये फटाफट बन जाती है। इसके लिए मैंने कढ़ाई में दो बड़े चम्मच ऑयल डाला है और इस तरह से मीडियम साइज़ के मैंने तीन चार आलू लिए हैं और इसको छील के और इसको छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके और इसको अच्छे से वॉश करके डाल दिया है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये एकदम क्रिस्पी हो गए हैं, तो मैंने सारा ऑयल बाहर निकाल दिया था। अब एक बाउल मैंने ये सेवियाँ की ली है, ये देखिए इस तरह से, और इसको हम इस तरह सिकाई करेंगे और गैस का फ्लेम हमें मीडियम ही रखना है और सेवियाँ का कलर ब्राउन सा हो जाए तब तक सिकाई करनी है फ्रेंड्स। अब इसमें हम मटर और ये जो गाजर है ये छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके डाल दिया है। आप इसमें हरी मिर्च भी डाल सकते हैं, फूल गोभी भी डाल सकते हैं। और ये देखिए ये अच्छे से सिकाई हो चुकी है। अब इसमें हम डालेंगे मसाले, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और इसमें हम डालेंगे एक चम्मच से लाल मिर्च पाउडर। आप इसमें काली मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। आधी छोटी चम्मच हमने इसमें हल्दी पाउडर डाला है और आधी छोटी चम्मच इसमें हमने चाट मसाला डाला है थोड़ा चटपटा बनाने के लिए। और अब इसको हम मिक्स करेंगे कि सारा मसाला अच्छे से मिक्स हो जाए और मसालों की भी थोड़ी सिकाई हो जाए। अब इसमें हमें डालना है इस तरह से एक कटोरी पानी। तो मैंने इसमें इस तरह से दो कटोरी पानी डाला है कि ये सेवियाँ अच्छे से भीग जाए। इस तरह से देखिए, इसमें ज़्यादा पानी नहीं डालना है। इस तरह से इतना ही पानी डाल के और इस तरह से सेट करके रख देना है और इसको हम कवर कर देंगे दस पंद्रह मिनट के लिए। गैस का फ्लेम हमें एकदम मीडियम ही रखना है। और ये देखिए दस पंद्रह मिनट हो गए हैं फ्रेंड्स। और ये देखिए ये हमारी सेवियाँ है जो खिली खिली बनके तैयार हुई, एकदम तैयार है फ्रेंड्स। और इसमें ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। और इसमें थोड़ा सा हम डाल देंगे कच्चा धनिया, तो इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। और ये हमारी चटपटी सी ये सेवियाँ बन के तैयार हो गई है। और फ्रेंड्स आप इसे घर पे ज़रूर ट्राई करके देखना, ये बहुत जल्दी बन जाती है। और बच्चे जो सब्जियाँ नहीं खाते हैं, हरी सब्जियाँ, तो इस तरह से आप सेवियाँ घर पे बना के देंगे तो इसमें हरी सब्जियाँ भी बच्चे खाएंगे और आप इसे बार-बार बनाएंगे क्योंकि ये आपके घर वालों को बहुत पसंद आने वाली है। और फ्रेंड्स आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा, अगर अच्छा लगा तो आप प्लीज़ प्लीज़ हमें सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट करना। और जिस किसी ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो हमारे चैनल सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, bye bye.